हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज का हमारा विषय है गुण मिलान से संबंधित है। किसी भी लड़के या लड़की का मिलान करते समय गुण देखने बहुत आवश्यक होते हैं। यदि आप गुण मिलान करते हैं तो उसमें सबसे पहले यह देखना होता है कि गुण कहीं कम ना हो। अब कम से तात्पर्य क्या हुआ? अधिकतम गुण 36 होते हैं और 36 में से कम से कम 50 प्रतिशत 18 गुण तो मिलने ही चाहिए। 18 से कम गुण मिलते हैं तो हम या ज्योतिषी उस विवाह को मान्यता नहीं देता है और कह देता है कि यह तो मिलान अशुभ है क्योंकि गुण कम है। तो आज भकूट दोष की चर्चा होगी। कुंडली का सबसे महत्वपूर्ण योग, यदि भकूट दोष को हम ध्यान से नहीं देखते हैं तो बहुत सी बार जीवन शैली और व्यवहार पर इसका फर्क पड़ता है। वर वधु के आपसी मिलान में भकूट दोष का सीधा संबंध है व्यवहार से। एक दूसरे का आपस में या पति पत्नी का आपस में व्यवहार कैसा रहेगा विवाह के बाद। यदि भकुट अशुभ है तो व्यवहार भी खराब हो जाएगा और फिर जीवन भर समस्याएं भोगनी पड़ती हैं। आजकल लोग कंप्यूटर से मिलान देख लेते हैं या अनेक ज्योतिषी भी हैं, पंचांग से मिलान देख लेते हैं और तुरंत निर्णय भी ले लेते हैं। लेकिन भकूट दोष देखते समय बहुत सी बातें ध्यान में रखनी होती है, जिस पर आज चर्चा होगी। भकूट के कारण यदि मिलान नहीं हो पा रहा है तो पहले उसको सही तरह से समझना भी पड़ता है कि वास्तव में भकूट दोष है या नहीं। केवल मात्र कंप्यूटर से देख लेने से या कंप्यूटर पे गुण देख लेने से या पंचांग की गुण सारणी से गुण देखने पर जो गुण प्राप्त होते हैं वही अंतिम गुण नहीं होते हैं। भकुट को, नाड़ी को या अन्य गुण जितने भी हैं, अलग-अलग कूट हैं, अष्टकूट हैं, कौन-कौन से, यहाँ पर चार्ट देखिए। वर्ण, वश्य, तारा, योनि, ग्रह मैत्री, गण, भ्रकुट, नाड़ी, इन सब के अलग-अलग अंक भी दिए हुए हैं। आप देखें तो वर्ण का एक अंक है, वश्य के दो अंक हैं, तारा के तीन अंक हैं, योनि के चार अंक हैं, ग्रह मैत्री के पांच अंक हैं, गण दोष के छः अंक हैं, भ्रकुट दोष के या भकुट दोष के सात अंक हैं, नाड़ी दोष के आठ अंक हैं।
तो आप देखें तो सर्वाधिक अंक जो हैं वह नाड़ी के हैं और उसके बाद भकुट के सात अंक हैं। तो ये दोनों ही बहुत ही महत्वपूर्ण स्थितियाँ हैं, इनको देखना अति आवश्यक है। लेकिन बहुत सी बार यह दोष नहीं भी होता है, भकुट दोष नहीं भी होता है और हम उसे मान लेते हैं तो फिर अच्छे खासे मिलान हम नकार देते हैं। लेकिन यदि वास्तविकता से इस वीडियो को आप पूरा देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि किन परिस्थितियों में भकुट दोष नहीं होता है। तो इस प्रकार का जो यह तालिका बनी हुई है, चार्ट बना हुआ है, इसमें 36 गुण यदि सभी के गुण जोड़ेंगे, वर्ण, वश्य, तारा, योनि, ग्रह मैत्री, गण, भ्रकुट, नाड़ी, सबके गुण जोड़ेंगे तो नीचे 36 गुण आ जाते हैं। तो आज भकुट को समझेंगे और भकुट जो है उसमें केवल आज दीर्घद्वादश भकुट को ही समझेंगे। राजस्थान में इसे बिया बारवा दोष भी बोलते हैं, इस वाले भकुट को। तो भकुट तीन प्रकार के होते हैं, षडाष्टक, नवम पंचम और दीर्घद्वादश। ध्यान से सुने, भकुट भी तीन तरह के होते हैं। भकुट एक तरीके का नहीं होता है, तीन प्रकार से देखते हैं इसको। तो आज केवल एक प्रकार की ही चर्चा होगी, दीर्घद्वादश भकुट। अब यह दीर्घद्वादश भकुट है क्या? दीर्घद्वादश का सीधा संबंध है एक राशि से अगली राशि के साथ यदि विवाह हो रहा है तो दीर्घद्वादश भकुट दोष लगता है। जैसे यहाँ पर एक चार्ट आप देखें, दूसरा चार्ट, सभी राशियां लिखी हुई है, मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धन, मकर, कुंभ, मीन, उनके अंक भी लिखे हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, और उनके स्वामी भी लिखे हुए हैं आगे, मंगल, शुक्र, बुध, चंद्रमा, सूर्य, बुध, शुक्र, मंगल, गुरु, शनि, शनि, गुरु, इस प्रकार से सभी राशियों के स्वामी भी लिखे हुए हैं। तो यहाँ राशि देखनी पड़ती है। मान लीजिए, अब मैं उदाहरण समझा रहा हूँ आपको, मान लीजिए लड़के की राशि मेष है, लड़के की राशि क्या है? मेष, और लड़की की राशि वृषभ है, तो यहाँ पर भकुट दोष लगेगा क्योंकि दोनों नज़दीक की राशियां हैं। तो यह दीर्घद्वादश भकुट जो है यह नज़दीक की राशियों में लगता है। उससे अगली राशि, वर की जो राशि उसके बिल्कुल पास वाली राशि यदि लड़की की है या लड़के की है तो भकुट दीर्घद्वादश वाला भकुट। दो अन्य भकुट और होते हैं, उन पे चर्चा बाद में किसी वीडियो में करूंगा, लेकिन यहाँ दीर्घद्वादश भकुट की बात हो रही है।
मेष राशि का विवाह वृषभ राशि वाले व्यक्ति के साथ नहीं हो सकता, क्योंकि मेष से यदि इसी चार्ट को देखें तो एक लिखा हुआ मेष का अंक एक है, वृषभ का दो है, तो दीर्घद्वादश भकुट का सीधा संबंध है दो और बारह से। गणना करें यदि वर की राशि से वधु की राशि कौन से नंबर पर पड़ रही है, गिने। मान लीजिए लड़के की मेष राशि है, लड़की की वृषभ है, तो मेष और वृषभ, मेष और वृषभ यदि गिनेंगे तो दूसरा मेष वृषभ दूसरी पड़ेगी लड़की की राशि। और दीर्घद्वादश का सीधा संबंध है दो और बारह, लड़की से लड़के को गिने तो यदि दो नंबर से एक नंबर तक जाएं, इसी चार्ट को ध्यान से देखें, दो से गिने, लड़की की वृषभ राशि वहाँ दो अंक है, दो से गिने, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह एक, तो लड़का बारहवां पड़ गया लड़की की राशि से। तो लड़के की राशि से लड़की दूसरी है और लड़की की राशि से लड़का बारहवां पड़ रहा है। ऐसी स्थिति में दीर्घद्वादश भकुट दोष लगता है। एक उदाहरण और समझ लीजिए, बिल्कुल नज़दीक की राशियों से ही देखते हैं इसको, जैसे मिथुन और कर्क देख लीजिए। मान लीजिए लड़की की मिथुन राशि है, लड़के की कर्क है, तो बिल्कुल नज़दीक की राशियां हैं। मिथुन से गिनेंगे तो मिथुन और कर्क तीन और चार दो हुआ, लड़का दो नंबर, दो गिनने में दो आया, और लड़के की कर्क राशि से मिथुन राशि तक गिनेंगे तो कर्क सिंह कन्या तुला वृश्चिक धन मकर कुंभ मीन मेष वृषभ मिथुन बारह पड़ा, तो लड़की बारहवीं पड़ गई। तो ऐसी स्थिति में भ्रकुट दोष लगता है, ऐसा हमारे शास्त्रों में लिखा है। एक उदाहरण और समझ लीजिए, बिल्कुल नज़दीक की राशि राशियां जहां होगी वहीं पर भकुट दोष लगेगा। जैसे आप यहाँ पर देख लीजिए नौ और दस, धनु और मकर राशि दोनों नज़दीक राशियां हैं। मान लीजिए लड़के की धनु है, लड़की की मकर राशि है, तो इसमें भकुट दोष लगेगा, क्योंकि लड़के से लड़की की राशि दूसरी पड़ती है। धन धनु और मकर दो, धनु मकर, धन से गिनेंगे, राशि से गिनना है, जिस राशि पर लड़के की राशि वहाँ वहाँ से लड़की की राशि कौन से नंबर पर पड़ती है, दूसरे नंबर पर। तो दो बारह का जो सिद्धांत है वही दीर्घद्वादश भकुट है। और लड़की की मकर राशि है, मकर राशि से धनु राशि तक जाएंगे तो पीछे तो जा ही नहीं सकते, गिनती तो उल्टी चलती नहीं है, सीधी चलेगी। तो दस से गिनेंगे, दस ग्यारह बारह, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस, नौ, नौ तक गिनेंगे। तो दस से वापस नौ तक गिना तो बारह, बारहवां पड़ा लड़का। तो इस प्रकार से दीर्घद्वादश भकुट देखा जाता है। अन्य दो भकुट दोष और होते हैं, उन पर चर्चा बाद में करूंगा।
तो आज केवल दीर्घद्वादश भकुट की ही बात होगी। तो इस प्रकार से हम भकुट दोष देख सकते हैं। लेकिन अब महत्वपूर्ण बात, क्योंकि लोग पूरा वीडियो वीडियो नहीं देखते हैं और फिर बाद में कहते हैं कि साहब आपने तो सही तरह से समझाया ही नहीं, तो आप पूरा वीडियो देखें। अब आप यहाँ यह समझें कि भकुट दोष जो दीर्घद्वादश दोष है, राजस्थानी में इसको बिया बारवा दोष भी बोलते हैं, तो यह भकुट दोष किन परिस्थितियों में नहीं लगता है उसे आपको समझना पड़ेगा। तो अब आप नेक्स्ट चार्ट देखिए, यहाँ पर इस चार्ट में देखिए आप, मैंने राशियों के अलग-अलग बंटवारे कर दिए हैं। एक चार्ट में मैंने क्या लिखा, ध्यान से देखिए, वहाँ पर मैंने लिखा है मेष कर्क सिंह, मेष कर्क सिंह और वृश्चिक धनु और मीन, ऐसा लिखा हुआ है एक चार्ट में यहाँ पर। और दूसरी साइड दीवार है, बीच में एक लाइन खींची हुई, दूसरी तरफ कौन कौन सी राशियां लिखी है, वृषभ मिथुन कन्या तुला मकर और कुंभ, छह उधर लिखी है, छह इधर लिखी है। तो उधर जो छह राशियां लिखी है वे आपस में मित्र है, इसको नोट कर लीजिए आपकी डायरी में। और इधर जो छह राशियां लिखी है कौन कौन सी, मेष कर्क सिंह वृश्चिक धनु और मीन, ये आपस में मित्र है। तो इनमें जो आपस में अगर मिलान होता है तो भकुट दोष नहीं लगेगा। जैसे मीन और मेष का, मीन और मेष दोनों नज़दीक राशियां हैं, लेकिन चूंकि मित्र है इसलिए इसमें भकुट दोष नहीं लगेगा। वृश्चिक और धनु दोनों मित्र राशियां हैं, इसलिए इनमें भकुट दोष नहीं लगेगा। कर्क और सिंह दोनों मित्र राशियां हैं, नज़दीक है, लेकिन इसमें भकुट दोष नहीं लगेगा। उसी प्रकार उधर वाली लाइन में देखेंगे आप तो वृषभ मिथुन में भकुट दोष नहीं लगेगा। यह परिहार है, कई शास्त्रों में इसको लिखा गया है और वहाँ पर आप इनको पढ़ भी सकते हैं। तो वृषभ मिथुन में भकुट दोष नहीं लगता है, इनकी विवाह वाली स्थिति शुभ होती है। इन दोनों राशियों में पंचांग में तो लिखा होगा कि जीरो आ रहा है अंक, आप कंप्यूटर पर भी मिलान देखेंगे तो वहाँ पर भी जीरो अंक लिखा हुआ होगा, लेकिन यह निर्धारित करना होता है ज्योतिषी को कि वास्तव में राशि मैत्री है, क्योंकि आप ग्रह मैत्री देखेंगे तो पाँच में से पाँच पूरे मिलेंगे। तो वृषभ मिथुन में भकुट दीर्घद्वादश वाला भकुट नहीं लगता है। इसके अलावा कन्या तुला में भी भकुट दोष नहीं लगता है द्विद्वादश वाला, और मकर कुंभ क्योंकि दोनों का स्वामी शनि ही है इसलिए उसमें भी भकुट दोष नहीं लगता है। तो इन दोनों स्थितियों को, इस चार्ट को बहुत ही महत्वपूर्ण है यह चार्ट, इसलिए तो इसको तो समझना ही है आपको। और एक पुराने महर्षि ने यह भी कहा है कि यदि सिंह और कन्या राशि में मिलान करना हो तब भी वहाँ भकुट दोष नहीं लगता है। तो इस बात को भी आप नोट कर लें। सिंह और कन्या राशि, लड़का लड़की की राशि इन्हीं में से है, तो वहाँ पर भी दीर्घ द्वादश वाला भकुट दोष नहीं लगेगा। तो आपको इस विषय को पूरा अच्छी तरह से समझना होगा। जब तक आप इसको पूरी तरह से नहीं समझ पाएंगे, भकुट दोष का निर्णय नहीं कर पाएंगे। केवल मात्र कंप्यूटर से देख लेने से कि वहाँ जीरो अंक लिखा हुआ भकुट के आगे तो भकुट दोष हो रहा है, ऐसा मानना ठीक नहीं है। इसलिए इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूँ कि किन किन राशियों में आपस में भकुट होते हुए भी दोष नहीं लगता है, क्योंकि वह आपस में मित्र हैं। तो इस चार्ट को अवश्य याद कर लें। मैं इस चार्ट में जो भी मैंने स्थिति दी है उसके अनुसार दीर्घद्वादश भकुट दोष मेष और मीन में नहीं लगेगा, कर्क और सिंह में नहीं लगेगा, सिंह और कन्या में भी नहीं लगेगा, जैसा मैंने आपको बताया, कन्या तुला में नहीं लगेगा, वृश्चिक धनु में नहीं लगेगा, मकर कुंभ में नहीं लगेगा, मिथुन और वृषभ राशि में नहीं लगेगा। इन सभी बातों को आपको ध्यान देना होगा। लेकिन यदि मेष और वृषभ है तो दोष लगेगा, मिथुन कर्क है तो दोष लगेगा, तुला वृश्चिक है तो भकुट दीर्घद्वादश दोष लगेगा, धनु और मकर है तो भकुट दोष लगेगा, कुंभ और मीन है तो भकुट दोष लगेगा। वहां पर अंक जीरो है तो दोष है, वास्तव में है। लेकिन बहुत सी स्थितियां ऐसी बताई जहाँ जीरो होते हुए भी दोष नहीं लगता है, तो वहाँ भकुट के गुण और प्लस हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं, ऐसा हमारे शास्त्रों में लिखा है। तो जहाँ गुण बहुत, जैसे मान लीजिए आपने सोलह गुण देखे और भकुट दोष हो रहा है, आपको ऐसा लग रहा है, लेकिन यहाँ वहाँ अगर आप देखें कि मेष और मीन राशि है तो सात गुण और जुड़ के तेईस गुण हो जाएंगे, तो मिलान शुभ हो जाएगा। तो ऐसे भकुट दोष नहीं हो रहा है जिन राशियों में मैंने बताया, तो वहाँ पर आप भकुट के गुण तो कम से कम जोड़ ही सकते हैं और मिलान शुभ हो जाता है। तो इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें, ताकि लोग जागरूक हो सकें। केवल मात्र आप अपने हिसाब से यदि कंप्यूटर से देख लेते हैं या केवल मात्र पंचांग में जो गुण सारणी है वहाँ से गुण देख लेते हैं, तो यह सही और सटीक गणित नहीं है। भकुट को समझना पड़ता है। इसी प्रकार से आगे आने वाले वीडियो में मैं कभी आपको षडाष्टक भकुट और नवम पंचम भकुट को भी समझाऊंगा। यह दीर्घद्वादश वाला भकुट जैसा कि मैंने बताया कि जीवन शैली और व्यवहार के बारे में तो देखते ही हैं, लेकिन साथ में दीर्घद्वादश भकूट को आमदनी खर्च के बारे में भी देखते हैं कि विवाह के बाद यदि भकूट दोष, यह दीर्घद्वादश वाला भकूट यदि हो रहा है तो आर्थिक स्थिति पर थोड़ा सा बुरा प्रभाव पड़ता है, और यदि शुभ है तो आर्थिक स्थिति पर बुरा प्रभाव नहीं पड़ता है, क्योंकि राशि मैत्री है तो भकूट दोष समाप्त हो जाता है। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।